हेलो फ्रेंब्स मैं अनामिका, मेरी कीचिन में आप से भी का श्वागत है फ्रेंज मैं आज गाजर के हलवा के रेश्पी लेकर आई हूँ इसे हम मील्क पौर्डर से बनाएंगे तो इसे हम in-spreading हलवा कहेंगे इस रेश्पी को बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिश्ट होता है इसे आप कभी भी मीठे में बना सकती है तो अगर आज की मेरी हलवे की रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक केजिए, सब्सक्राइब केजिए, सेयर केजिए और कडाही रखेंगे और गैस को आउन कर लेंगे कडाही गड़म हो चुकी है अब हम उसमें डालेंगे एक कटोडी देसी घी, देसी घी में बनाया हुआ गादर का हलवा बहुत ही तेश्टी होता है और हम घी को अच्य से मिल्ट होने देंगे घी अपना गड़म हो चुका है तो यहाँ पे हम डेर खीलो गाजर को अच्छे से धो के कपरे से पोच के ग्रेट कर लिया है मोटे ग्रेडर से हमने ग्रेट किया है अब हम इसे घी में भूनेंगे अब ही यह जादा दिख रहा है लेकिन भूने के बाद गड़के कम हो जाता है तो हम इसे चलाते हुए कंटिन्यू पंद्रह से बीच मिनट तर भूनेंगे गैस का फ्लेम अभी हम तेज ही रखे है जब अपना गाज़र गड़म हो जाएगा तब हम मेडियम फ्लेम कर लेंगे हल्वा को हमने चलाते हुए 20 मिनट तक हुना है तो आप भ्यान से रेखिए इसकी क्वांटिटी कम हो गई है गाज़र के लिए हमने आधा किलो सक्कर लिया है तो हम इस सक्कर को डालेंगे सक्कर डालने से अपना हल्वा पानी छोड़ेगा और गल भी जाएगा तो हम इसे अच्छे से चलाते हुए सक्कर के साथ पकाएंगे गैस का फ्लेम हम मेडियम ही रखे हैं इस टार्टिंग से सक्कर डालने के बाद गाज़र में देखिए कितना पानी छोटा है ताजी ताजी गाज़र है सक्कर डालने पे ये पानी छोड़ा है तो इसे हम 10 से 15 मिनट सक्कर के पानी में और पकाएंगे हलवा को हमने सक्कर डालने के बाद 20 मिनट तक और पका लिया है तो अपना गाज़र जो है perfect गल चुका है अब हम इस stage पे डालेंगे milk powder तो हमने 200 ग्राम milk powder लिया है इसे हम गाज़र में डालेंगे तो ऐसे हम थोड़ा थोड़ा मिल्क पॉडर डालेंगे और हल्वा को चला लेंगे फिर थोड़ा सा हम डालेंगे और हल्वा को एक पड़ा चला लेंगे तो ऐसे करके हम तीन से चार बार में मिल्क पॉडर ऐर करेंगे थोड़ा थोड़ा करके हमने तीन से चार बार में डालना है मिल्ट पॉडर डालने से हल्वा बहुत जल्दी तैयार हो जाता है तो ऐसे हम इसे डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे पॉडर डालने के बाद हमें दस मिनटी पकाना है अब हल्वा में ज्यादा टाइम नहीं रहा तो आप ज्यान से देखिए मिल्क पॉडर डालने के बाद हमने हल्वे को 10 मिनट तक पकाया है यह काफी ठीक हो गया है अब हम इसमें डालेंगे इलाजी पॉडर तो हमने बाड़ा इलाजी के छिटके हटा के इसे दरदरा कूट लिया है अब हम इसे आइड कर लेंगे और साथ में हम डालेंगे ड्राइफ रूट्स तो हमने 25-30 बदाम को काट लिया है काजू को छोड़ी ठोटी टुकड़े में काट लिया है किश्मिश लिये है यहां पर आप अपने मन पशंद का ड्राइफ रूट्स डाल सकते हैं तो हम इसे अब ऐसे चारो तरफ फैलाते हुए डाल देंगे फोड़ा सा हम बचा लेंगे गार्डिसिंग के लिए ऐसे हम चारो तरफ ड्राइफ रूट्स डाल लेंगे और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे अपना इलैसी पौडर हल्वा में अच्छे से मिक्स हो जाए तो हमें तीन से चार मिनट तक इसे चलाते हुए मिक्स करना है इलैची पौडर डालने के बार हमने हलवा को 5 मिनद तक अच्छे से पकाया है खुश्बू फैल चुकी है और अब ध्यान से देखिए अपना हलवा भी काफी ट्राई हो गया है तो अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे हम एक कभर से 10 मिनद तक कभर करके छोड़ेंगे इससे क्या होता है इलैची पौडर हलवा में अच्छे से अबजब हो जाता है फिर हम इसे सर्व करेंगे मिल्क पौडर के सांथ इंस्ट्रेंट गाजर का हलवा बनकर तयार है तो इस रेश्वी को आप जरूर ट्राइल कीजिए अगर आज की मेरी हलवा की रेश्वी आपको अच्छी नहीं तो मेरे चैनल को लाइक केजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए धन्यवाद